नमस्कार दोस्तों सवागत आपका तोस्तों आमिर खान की फिलम जाल सिंग चड़ा है जो कि कल पुरे वर्ल्ड वाइड रिलीज की जाए रही है उसकी एड़ांस वुकिंग एपिसोड में आपका स्वागत है तो आज के इस वीडियो में आपको कल राद तक की एड़ांस चुकिये जिसमें ब्लोक सीट इंक्लूड है तो जांत तक इंदी वर्जन की बात करें तो इंदी वर्जन में इस फिलम को 2.94 क्रोड रुपीज की एड़ांस वुकिंग पराप्त हुई है इंक्लूडिंग ब्लोक सीट्स अगर ब्लोक सीट्स को आप इंक्लूड नहीं करते पहले आपको भी बता देता हूँ कि इस फिलम के अब तक 45,818 टिकेट सोल आउट हो चुके हैं पुरे देश बरसे अब तक रिपोर्ट तो बहुत ही निरस जनक आ रही है वहीं दोस्तों आगर मैं आपको यह बताना चाहूँ कि इस फिलम को करीब 10,500 शोज पुरे देश बर में मिले हैं करीब 3,500 श्क्रिंस के आज पास इसको पुरे देश बर में मिले हैं तो काफी अच्छे फिलम को मिले है और शोज भी काफी अच्छे मिले तो ये कोही कमपलरन्ट नहीं हो निचाई की फिलम को कम स्क्रिंस मिले थे क्योंकि रख deve साथ में करीज हो रही थी एसी कोई सिकाय़त फिलम dob paved और बात कर लेते हैं अब बात कर लेते हैं जर्ड़ी से कुछimetrice के बारे में कि वहां से कैसी कि दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं मुंबई की मुंबई में दोस्तों फिल्म को 377 शोज मिले 35 लाग के करीब हुआ प्राफ्त हो चुकी है 11 परसेंट की थेटरों की उपेंट्स है 600 ऑउस्कूल है और 27 यह बतलार में फास्ट फिलिंग है मुझे दोस्तों बात करें देली कि यहां से 51.39 लाग रुपे की प्राफ्त हो चुकी है 467 शोज मिले काफी अच्छी शोज मिले दोस्तों 12 परसेंट की वहां पर थेटर रोक्यूपेंट्स है दस यह उस्पूल हो चुके और 44 शोज मतलब फास्ट फिलिंग है दोस्तों बात करें हिदराबाद की हिदराबा अब तक प्राफ्त हो चुकी है 31 परसेंट की थेटर रोक्यूपेंट से काफी अच्छी खही जा सकती है 56 शोज हो वहां पर जिसमें से 800 शोज हो चुके और 35 शोज फास्ट फिलिंग है तो दोस्तों लाग सिंग चड़ा की अगर वैसे बात की जाए कुल मिलाकर तो क्या अगर फिल्म इतनी अच्छी है तो देखने में क्यों नहीं आ रहे है इससे ज्यादा इड्वाल कार्तिकारियंते जिनको बड़ा इस्टार नहीं माना जाता है तो दोस्तों इसी क्या बात है कि 3 क्रोड रुपए कि अभी तर फिल्म को मिली है वह भी इंडिया ग्रोस ग्रो 2.40 क्रोड रुपीज की हुई है तो बहुत ही निरासा जनाग है कि अमिर खान का इस्टार्टम खतम हो चुका है या बोईकोट लाज सिंग चड़ा जो चला जा रहा है उसका ही असर है कई लोगों ने इस अभियान को मतलब आसी में उड़ा दिया था कि यह रहे कुछ नही है यह रियालिटी ग्राउंड पर देखा जा रहा है लोगों को अमिर खान की फिल्म से बहुत जाद चीड़ है अमिर खान ने जो अपने पिछले व्यक्तव दिये विश्यसकरदेश के खिलाव तरह हिंदू संस्कृति के जिस तरह से उन्होंने बहुत बहुत बयान दिया था ऐसी कई बाते हैं जिस प्रकार से उन्होंने तुर्की की फइस्ट लेडी से मुलाकात की थी तो यसी कई मतलब बाते जो लोग अपने दिल से निकाल नहीं पा रहे है अभी यह अखिकत है यह मैं इसलिए नहीं कह रहा हूँ कि मुझे फिल्म से अलर्जी है या मुझे मैं इसलिए कर रहा हूँ कि इस अभियान का ऐसर देखा जा रहे है जबर्दस तरीके से देखा जा रहे है वरना आमिर खान जैसे सुपर इस्टार की चार वरस के बार में जब वो फिल्म हों में आपिस आ रहे हैं तो दोस्तों केवल 2.40.000 रुपे की net advance booking प्राप्त होगी स सोचा सोचा भी नहीं जा सकता है इसके बारे में मतलब इसके बारे में सोचा भी नहीं जा सकता हो जिस प्रगार से बोलीवूड की एक के बाद में एक फिल्म द्रासा ही हो रही है अभी तक दो फिल्म में बॉक्स ऑपिस पर हिट हुई है जिसको तुम्हें बोलीवूड की आउटसाइडर माने जाते हैं बोलीवूड से आउटसाइडर दोस्तों यह मातित दोप्री में बोलीवूड की इस साल है जिनोंने मतलब सुपरीट यह ओल्ट टाइम ब्लोकबॉस्टर होने का मतलब तमगा से बाकी सबी प्रिम लाइन से बड़े-बड़े इस्टारों की फि फिल्म अच्छी होगी भी मुझे लग रहा है लेकिन आपको कम से कम जन बाहुनाओ का जयान रखना पड़ेगा अपनी देश की बाहुनाओ का जयान रखना पड़ेगा तबी आप एक सपल इस्टार बन सकते हैं अगर आपको वारत में रहने में से डड़ लगता है ऐसे ब इस फिल्म और प्राप्त कर सकती है तो करीब पांच करोड़ रुपे कि इस फिल्म को टोटल मिलती है तो इसका जो फश्ट देगा जो ओपनिंग देगा कलेक्शन है वो करीब 12 से 14 करोड़ रुपे तक का अपने पहले दिन दे सकता है अलंकि मैं पूरा प्रेडिक्शन अपने पहले दिन कर सकती है तो दोस्तों आज के लिए इतना ही आप अपनी जरूर कमेंट बॉक्स में वक्ती जिए गाए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये तो जरूर कर लीजिएगा धन्यवाद टेक केर